Hello student, this is BSI academy classes. आज की हम क्लास में राजस्थान लोक सेवा आयोग RPSC के थ्रू जो असिस्टेंट प्रोफेसर्स की जो वैकेंसीज आई है उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे कि नंबर ऑफ कितनी वैकेंसीज हैं, इसकी एज क्राइटेरिया कितना है, कौन कौन से सब्जेक्ट में वैकेंसीज आई हैं, सैलरीज कितनी है, एज लिमिट कितनी है, इन सब पॉइंट्स पर हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, जो राजस्थान लोक सेवा आयोग की जो वैकेंसीज है उसमें नेट, स्लेट और सेट एग्जाम कंपलसरी है। तो इसका जो क्वालिफाइड कैंडिडेट है, नेट एग्जाम्स जो क्वालिफाइड है या सेट एग्जाम्स क्वालिफाइड कैंडिडेट है, वही कैंडिडेट इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। ओके स्टूडेंट, तो सबसे पहले हम देखते हैं कि इसमें जो सब्जेक्ट की जो वैकेंसीज है उनको हम देख लेते हैं एक बार। इसमें देखो नंबर ऑफ सब्जेक्ट जो है जैसे botany, chemistry, maths, physics, zoology, business administration, in subject में इसमें वैकेंसीज आई हुई है, है ना। इसके बारे में थोड़ा देख लेते हैं। और जो सारे सब्जेक्ट हैं जैसे लॉ है आपका, ड्राइंग, इकोनॉमिक्स है, इंग्लिश है, ज्योग्राफी है, हिंदी, हिस्ट्री। सबसे ज्यादा जो वैकेंसीज है वो हिंदी सब्जेक्ट में है, इसके बाद आपकी इंग्लिश में है और आपकी संस्कृत, सभी सब्जेक्ट में अच्छी वैकेंसीज हैं। तो नंबर ऑफ वैकेंसी जो टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी जो है वो आपकी नंबर ऑफ वैकेंसी जो है 918 नंबर ऑफ वैकेंसीज इसमें आई हुई है टोटल। तो अलग अलग उस पर वैकेंसीज हैं, जैसे देखते हैं अलग अलग उस पर वैकेंसीज आई हुई है, जैसे जनरल कैटेगरीज के लिए है ST, ST, OBC, MBC और EWS, इन कैटेगरीज में वैकेंसीज आई हुई है। तो आप अपने सब्जेक्ट को यहाँ से चेक कर लीजिए कि किन किन सब्जेक्ट में आपके लिए वैकेंसी यहाँ पे अवेलेबल है। ओके, तो नंबर ऑफ सब्जेक्ट्स हमने देख लिए। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी जो है 918 टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज है और अलग अलग सब्जेक्ट में वैकेंसी है। तो सब्जेक्ट अपनी चेक कर लीजिए एक बार। अब नेक्स्ट पॉइंट यहाँ से देखते हैं। नेक्स्ट पॉइंट जो है देखते हैं कि एलिजिबिलिटी, शैक्षिक योग्यता क्या है इसके लिए। जो शैक्षिक योग्यता है वो क्या है, शैक्षिक योग्यता पर जरा पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं कि जो शैक्षिक योग्यता है वो क्या है। इसके लिए क्या है, 55% मार्क्स जो आपकी मास्टर डिग्री में कंपलसरी होने चाहिए। पहला पॉइंट है good academic record with at least 55% marks, आपके 55% मार्क्स होने चाहिए मास्टर डिग्री में। सेकंड है आप नेट एग्जाम और इसी के समतुल्य एग्जाम स्लेट और सेट एग्जाम्स, कोई भी एक एग्जाम्स आप क्वालिफाई होने चाहिए। इसके बाद यूजीसी सीएसआईआर जैसे अलग सब्जेक्ट है, जैसे केमिस्ट्री है, इन सब्जेक्ट के लिए आप यूजीसी सीएसआईआर के एग्जाम क्वालिफाई होना चाहिए। मतलब वही कैंडिडेट इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं जिन्होंने नेट, स्लेट और सेट एग्जाम, सीएसआईआर exams qualify किया हो।
थर्ड पॉइंट जो है वो है candidate who are have been awarded the PhD degree in accordance with the university grant commission, PhD degree qualified candidate भी इसमें होने चाहिए। ओके, तो इन सब चीज़ों के लिए, और कुछ सब्जेक्ट ऐसे हैं जिनमें नेट और स्लेट एग्जाम नहीं होता तो उनकी नेट स्लेट कंपलसरी नहीं है। ओके स्टूडेंट, तो मैंने आपको ये सब चीज़ें बता दी। यहाँ पे 55% मार्क्स होना चाहिए, आपके NET SLET SET exam qualify होना चाहिए और PhD जो 2009 के रेगुलेशन के अकॉर्डिंग होनी चाहिए। ओके, इसके बाद मैंने आपको जो ग्रेड पे जो है, इसका ग्रेड पे जो है 15,600 से 39,100 AGP grade pay है। और इसकी जो एज लिमिट, जो एज है, एज कितनी होनी चाहिए आपकी 21 वर्ष से लेकर 40 साल तक इसकी एज इसमें रखी गई है। मतलब जुलाई 1, 2020 को इसकी एज 21 और 40 से अधिक नहीं होनी चाहिए और 21 से कम नहीं होनी चाहिए। ओके, जो 5 ईयर जो एज का रिलैक्सेशन है वो भी आप देख लीजिए, 5 ईयर्स का एज का रिलैक्सेशन है और 10 ईयर्स के अलग अलग कैंडिडेट्स के लिए, जैसे राजस्थान के अनुसूचित जाति, जनजाति, पिछड़ा वर्ग पुरुषों के लिए 5 ईयर्स का रिलैक्सेशन है। सामान्य वर्ग की महिला या सामान्य राज्य की आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग की महिलाओं के लिए भी 5 ईयर्स का रिलैक्सेशन, मतलब 45 उसके लिए चल जाएगा। 10 ईयर्स किसके लिए? राजस्थान की अनुसूचित जाति, जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग की महिलाओं अभ्यर्थी के लिए 10 ईयर्स का रिलैक्सेशन है। ओके, विधवा एवं परित्याग महिला जिनकी डिवोर्सी लेडी है उनके लिए नो अपर एज लिमिट, उनके लिए कोई एज लिमिट नहीं है, वो कितने भी उसके फॉर्म फिलअप कर सकती है। ओके, रिजर्वित परीक्षा कर्मचारी स्थान कर दिया गया मामले में आयु सीमा 50 वर्ष होगी। इस तरह से मैंने आपको बता दिया। इसमें जो एज लिमिट है 21 से 40 वर्ष होना चाहिए, मगर 5-10 साल का जो वो है वो अलग अलग कैंडिडेट के लिए हो रहेगा। ओके, नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट वाला पेज देखते हैं। कैंडिडेट इस तरह से एज इसमें क्या है, इसमें देख लेते हैं। इसमें जनरल पॉइंट्स है, मैं आपका इसका डिस्क्रिप्शन वीडियो के लिंक में दे दूंगा, तो वहां पे भी जाके आप चेक कर सकते हैं। परीक्षा की जो चयन प्रक्रिया होगी, इस पॉइंट को देखते हैं। परीक्षा प्रतियोगी परीक्षा साथ एवं प्रतियोगी परीक्षा एग्जाम होगा और साक्षात्कार करके इंटरव्यू के माध्यम से भरे जाएंगे। परीक्षा की तिथि जल्दी सूचित की जाएगी आपके इसके राजस्थान का जो वेबसाइट है उस पर, और परीक्षा की उसका जो सिलेबस है वो भी इस पर दे दिया जाएगा। और परीक्षा आवेदन अवधि जो है 9/1/2020 से 8/12/2020 रात्रि 12 बजे, मतलब इसकी 8 दिसंबर इसकी लास्ट डेट है फॉर्म भरने की। आवेदन की प्रक्रिया जो है वो आप RPSC की वेबसाइट पर जाके इसको फॉर्म पर सिंपल प्रक्रिया वो आप जाके यहाँ पे चेक कर सकते हैं। ओके, तो जनरल पॉइंट से इनके डिस्कस नहीं करूंगा, आप जाके आप यहाँ पे देख सकते हैं। कुछ ज़्यादा पॉइंट्स नहीं है। आप यहाँ पे मैंने आपको बता दिया कि आवेदन की जो लास्ट डेट है वो आपकी 8 दिसंबर जो है वो आवेदन की लास्ट डेट है। ओके, अब नेक्स्ट देख लेते हैं जो परीक्षा शुल्क है उसके बाद देखते हैं। सामान्य वर्ग के लिए जो शुल्क है वो 350 रुपीज रखा गया है, यहाँ पे 350 रुपये, 350 रुपये जनरल और राजस्थान के नॉन OBC लोगों के लिए 250 है और निःशक्त अनुसूचित जाति जनजाति के लिए 150 रुपीज है। तो ये आप थोड़ा सा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको यहाँ से आप इसको देख लेते हैं, है ना। नेक्स्ट देखते हैं जो सब्जेक्ट रिटन एग्जामिनेशन है उसका प्रोसेस क्या, स्कीम कैसी होगी। रिटन एग्जामिनेशन जो है वो आपका फर्स्ट, सेकंड और थर्ड तीन फेज में एग्जाम्स होगा। तीन पार्ट एग्जाम्स के होंगे। Subject concern with the post 75 marks का आएगा, 3 घंटे का होगा। Subject concern with the post 75 marks का 3 आवर्स का। और सब्जेक्ट स्टडी राजस्थान का जीएस राजस्थान का 50 मार्क्स, इस तरह से 200 मार्क्स का पूरा पेपर होगा। और जो इंटरव्यू जो है 24 मार्क्स का इंटरव्यू होगा। इसके बाद सिलेबस जो है वो आपके जल्दी से उस पर वेबसाइट पर लगा दिया जाएगा। ओके, तो इस तरह से ये पूरा सिंपल सिंपल पॉइंट्स है, मैं बाकी पॉइंट्स की डिस्कस नहीं कर रहा हूँ, उन्हीं पॉइंट को डिस्कस कर रहा हूँ जो पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। ओके, तो मैंने यहाँ पर आपको नंबर ऑफ पोस्ट बता दी। अब देखो यहाँ पर जिस सब जनरल पॉइंट्स है इन पॉइंट्स को डिस्कस ही करूंगा। सारे प्रमाण पत्र आपका वेरिफिकेशन भी होगा, जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा उसके बाद वेरिफिकेशन भी होगा। सिंपल सारे पॉइंट्स हैं, इसके बारे में डिस्कस यहाँ पे नहीं कर रहा हूँ। ओके, और तो इसके लिए सबसे इम्पोर्टेंट जो चीज़ है वो है क्या, आपका फॉर्म जो है वो आपका लास्ट डेट फॉर्म भरने की लास्ट डेट 8 दिसंबर है। नेट स्लेट कंपलसरी है, एज लिमिट 21 से 40 वर्ष है और ये सारे और अपने अपने सब्जेक्ट्स में नेट स्लेट क्वालिफाई होना जरूरी है। तो इसके बारे में मैंने आपको पूरा बता दिया और इस PDF की जो लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन वहां पर जाके आप जाके चेक कर सकते हैं। ओके स्टूडेंट, तो आप RPSC के थ्रू असिस्टेंट प्रोफेसर फॉर्म को भरिए और BSI academy में ऑनलाइन क्लासेस नेट स्लेट और सेट एग्जाम्स के डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट का रजिस्ट्रेशन चल रहे हैं। आप रजिस्ट्रेशन करके इस फॉर्म तैयारी कर सकते हैं। यहाँ पर computer science, management, commerce, economics, library science, geography, कई सारे सब्जेक्ट हैं जिनमें हम तैयारी कराते हैं। तो BSI academy में आप जो व्हाट्सअप नंबर है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक चल रहा है, आप वहाँ पे जाकर हमारी वेबसाइट पे चेक कर सकते हैं और पूरी डिटेल में जानकारी भी ले सकते हैं। Okay, thank you.